अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग। SafeCity के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान ताहिरा अली। कैसे हैं जी आप सब लोग? एक अच्छी खुशगवार सुबह का आगाज़ हो चुका हुआ है। आप लोग अपने ऑफिस को पहुंच चुके होंगे, बच्चे स्कूल्स भी जा चुके होंगे और घर में बैठी हुई ख़वातीन मेरा शो देख रही होंगी। कैसी हैं आप सब लोग? नाश्ते वाश्ते हो गए आप लोगों के? कैसा चल रहा है आपका आज का डे? और मेरी दुआ है कि आज का दिन भी आपके बाकी दिनों की तरह बहुत ही अच्छा गुजरे। परेशान कम हुआ करें, टेंशन कम लिया करें, ज़िंदगी को एंजॉय करें। लाइफ बहुत छोटी है, छोटी छोटी बातों की अक्सर हम टेंशन ले लेते हैं और अपने आने वाली खुशियों को नज़रअंदाज करते हैं। तो गम को साइड पे कीजिए, जो खुशियाँ आपकी ज़िंदगी में आ रही हैं उनको देखिए, उनको देख के एक स्माइल पास कीजिए और छोटी छोटी बातों को दिल पे मत लिया करें। मैं तो हमेशा यही कहती हूँ और ख़ुद भी अक्सर इस बात का शिकार हो जाती हूँ कि छोटी छोटी बातें दिल पे लेके स्ट्रेस में हम चले जाते हैं। तो स्ट्रेस में नहीं जाना आपने, खुद भी खुश रख, खुश रहना है, क्योंकि आप खुश रहेंगी तो आपका पूरा घर खुश रहेगा। एक औरत पे डिपेंड करता है ना हमारा पूरा पूरा घर। तो जब आप डाउन हो जाएंगी तो फैमिली किस तरह से आपकी आपके आगे चल सकेगी। तो अब चलेंगे जी हम अपने पहले सेगमेंट की तरफ, आज के अखबारात से। पहली खबर जो हम शेयर करें आपके साथ एक बड़ी ज़बरदस्त खबर है और Punjab Safe Cities Authority का ये एक बड़ा अच्छा एक इनिशिएटिव जो है हम ख़वातीन के लिए लेते हैं और ख़वातीन का तहफ़्फ़ुज़ हमारी अव्वलीन तरजीह है PunjabPolice के भी और Punjab Safe Cities Authority की भी। और एक ख़ातून ने हमें कंप्लेन की, वन फाइव पे हमें कॉल मौसूल हुई गुज़िश्ता दिनों में कि ख़ातून को एक शख्स हरासा कर रहा था, उसको ब्लैकमेल कर रहा था, उसकी वीडियोस बना के TikTok पे अपलोड कर रहा था, उसको वीडियोस के बाद ब्लैकमेल कर रहा था। ख़ातून ने हम पे एतमाद किया। जैसे मैं अक्सर आपको कहती हूँ कि अपने अदारों पे आप एतमाद करें ताकि हम आपकी मदद कर सकें। आपकी मदद के लिए जी हम यहाँ मौजूद हैं। और जब उसने वन फाइव पे कॉल की तो ख़ातून को ट्रेस किया गया। ट्रेस करने के बाद वहाँ से हम मुजरिम तक पहुँचे और कोट लखपत पुलिस की मदद से उसको मौका पर भिजवाया और उस मुजरिम को अरेस्ट किया गया। तो ये एक अच्छी SuccessStories है। इसको बताने का मकसद ये है कि अगर आप भी एतमाद करेंगे, एक कोशिश आपको करनी है, अपने लिए स्टेप उठाना है, आपने अपने लिए आवाज़ बुलंद करनी है और जी हम आपके साथ मौजूद हैं आपकी मदद के लिए हर वक्त ट्वेंटी फोर बाई सेवन यहाँ आपके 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 लिए मौजूद हैं। तो फौरी तौर पे कॉल कीजिए। कोई भी आपको परेशानी है, कोई मुश्किल है आपको, अगर आपको गाइडलाइन चाहिए तब भी आप हमसे राब्ता कर सकते हैं। वन फाइव पे अगर आप कॉल नहीं करना चाहते, चैट के थ्रू हमसे राब्ता करना चाहते हैं तो हमारी women सेफ्टी ऐप आपके लिए जी ट्वेंटी फोर बाई सेवन यहाँ मौजूद है, उस पर हमसे राब्ता करें थ्रू चैट। हमें अपनी बात बताइए, कोई मसला है, कोई आप हमसे गाइडलाइन लेना चाहते हैं कि अगर कोई इशू हो जाए तो मुझे क्या करना चाहिए, तभी आप हमसे गाइडलाइन ले सकते हैं, लेकिन गैर ज़रूरी कॉल्स आपने बिल्कुल भी नहीं करनी। आगे चलेंगे, आगे हम बात करेंगे जी, हम हमेशा अपने प्लेटफॉर्म से जिक्र करते हैं ड्राइविंग के हवाले से। आपको ड्राइविंग टेस्ट आपका पास होना चाहिए, आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए और इस हवाले से अक्सर लोगों को ये भी इशू रहता है कि जी ड्राइविंग सेंटर्स कितने हैं, ज़्यादा होने चाहिए।
तो एक बड़ा अच्छा ही ये इनिशिएटिव है जी। एडिशनल आईजी मिर्ज़ा बे, फरहान बेग ने हमें बताया कि 116 यानी दायरा कार बढ़ा दिया गया है ड्राइविंग टेस्ट सेंटर्स का, ताकि आपकी जो ये भी शिकायत है कि जी सेंटर्स पहले कम थे, रवां साल 2023 मतलब पिछले साल 2023 में कम सेंटर्स मौजूद थे, अब उनकी तादाद बढ़ा दी गई है, नब्बे मज़ीद सेंटर्स बना दिए गए हैं और टोटल तादाद 116 हो गई है। सूबा भर में 116 ड्राइविंग सेंटर्स मौजूद हैं, टेस्ट सेंटर, जहाँ पे आप सीख भी सकते हैं और उसके बाद फिर टेस्ट की ट्राई भी दे सकते हैं। तो ड्राइविंग स्कूल बनाने का मकसद यही है ताकि ड्राइविंग सिखाने को आम किया जा सके और हर एक शख्स जिस जो बना सकता है ड्राइविंग अपना लाइसेंस बना सकता है, उसके पास लाइसेंस ज़रूर हो। और अगर आपने अभी तक लाइसेंस नहीं बनवाया तो फौरी तौर पे अपने अपने कीमती वक्त में से थोड़ा सा टाइम निकालिए। बहुत सारे सेंटर्स मौजूद हैं अब तो हर जगह पे, हर आप मशहूर, आप तो पुलिस स्टेशन में भी इस हवाले से काम स्टार्ट कर दिया गया है ताकि आपका लाइसेंस बन जाए। आपकी सहूलत के लिए खिदमत मरकज़ चले जाइए, पुलिस स्टेशन चले जाइए, अपने लाइसेंस को ज़रूर बनवाइए। ऑनलाइन घर बैठे आप ऐप पे भी अप्लाई कर सकते हैं लर्नर के लिए। अभी भी आप कहें कि मैंने लाइसेंस नहीं बनाया तो जी बहुत बुरी बात है। फौरी तौर पे इसके लिए अप्लाई करें, अपना लाइसेंस ज़रूर बनाएं। और अगर आप सीखना चाहते हैं तो सेंटर्स भी सूबा भर में बहुत सारे हो गए हैं, 116 सेंटर्स हैं जी। तो जाएँ, टेस्ट टेस्ट भी दें और इसकी तैयारी भी करें। Wish you good of luck. जी आपको गुड लक बोलते हैं। उसके बाद आगे चलते हैं जी, हम बात करेंगे ट्रैफिक रूल्स एंड रेगुलेशंस की, चूँकि जिक्र हो रहा है, अगली खबर भी मेरी इसी से कुछ रिलेट करती है। आ, मैं हेलमेट की भी बात करती हूँ, अपने प्लेटफॉर्म से अक्सर जिक्र करते हैं। आपको पता है जी हेलमेट आपकी सेफ्टी के लिए बहुत ज़रूरी है और हेलमेट अगर ना पहना हो तो अगर खुदा ना खास्ता कोई आपका एक्सीडेंट हो जाए, हेड इंजरी आपकी जान भी ले सकती है। तो अपने आप को अपनी हिफाजत के लिए, आपकी हिफाजत के लिए हम थोड़ा सा सख्ती करते हैं। अगर आपको बुरा लगता है तो उसके लिए माज़रत भी चाहते हैं, लेकिन चूँकि आपकी सेफ्टी हमें अजीज़ है तो इसलिए सख्ती भी करनी पड़ती है। तो माल रोड पे बग़ैर हेलमेट मोटरसाइकिल सवारों का दाखिला ममनू कर दिया गया है। और सी टी ओ अमारा अख्तर ने हमें बताया कि जो हेलमेट इन्फोर्समेंट मुहिम है, इससे हेड इंजरी की जो रेशो है बहुत कम देखने को मिल रही है और सेवेंटी परसेंट इस चीज़ में कमी देखने को मिली है पिछले साल की निस्बत। अगर जितना ज़्यादा इस चीज़ पर जोर दिया जा रहा है, थोड़ी सख्ती की जा रही है कि आप हेलमेट पहने, अगर आपने हेलमेट नहीं पहना तो अब आपको हम एक तरह से केयरफुल हो जाएं आप कि आप माल रोड पे एंटर नहीं हो सकते, आपको माल रोड पे एंटर होने से पहले ही रोक लिया जाएगा कि अगर आपका हेलमेट नहीं है तो आप माल रोड पे नहीं आ सकते। तो केयर करें, आपको हम पहले से बता रहे हैं, बाद में ये ना कहिएगा जी हमने बताया नहीं आपको। हेलमेट आपके पास ज़रूर होना चाहिए। और ये इस हेलमेट होने का ये मकसद नहीं है, अक्सर बेशतर हम ये देखते हैं कि बहुत से मर्द हजरात ने हेलमेट को बाइक के साथ लटकाया होता है, तो बाइक के साथ लटकाना नहीं है, उसका पर्पज़ अपने सर पर उसको पहनना और प्रॉपरली उसको टाई भी करना। तो सर पे पहने, उसको बंद कीजिए, अपनी हिफाजत को मेक श्योर करें, अपना ख्याल रखें, अपनी फैमिली का ख्याल रखें। आपके साथ कोई भी हादसा हो जाता है तो एक पछतावा रह जाता है ज़िंदगी भर का कि काश ये काम कर लिया होता तो अब ये मसला ना होता। तो इसके बाद आगे चलेंगे, बात करेंगे कुछ डेंगू के हवाले से।
डेंगू मच्छर जो है वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, इस इसके हमले बहुत तेज़ होते जा रहे हैं, तो इसमें आपने बहुत एहतियात करनी है। डेंगू चूँकि जो अटैक करता है वो साफ़ पानी पे करता है। पहले तो इसके अलावा जो मच्छर हैं वो गंदे पानी पे आते हैं या गंदगी पे आते हैं, लेकिन डेंगू एक ख़ास एक मच्छरों की किस्म है जो साफ़ पानी पे आती है। तो पानी आप अपने घर में किसी भी जगह ये चीज़ को मेक श्योर करना है आपने घर के बड़ों ने स्पेशली, घर में हमारी वालदैन हैं या और भी जो बुज़ुर्ग हैं, इस चीज़ को मेक श्योर करें कि जो आपकी घर की बाल्टियां हैं या कोई पानी की ऐसी जगह जहां पानी साफ़ खड़ा अक्सर हम रखते हैं और ओपन रहता है, वो खुला रहता है, उसका मुंह ढका ढका हुआ नहीं होता, तो इस चीज़ को आपने मेक श्योर करना है कि पानी ढका हो। और दो रोज़ में दो सौ इकहत्तर मकामात से डेंगू का लार्वा बरामद हुआ है और ये अलार्मिंग सिचुएशन है। जैसे मौसम भी आप देख रहे हैं, कुछ बारिशों का भी सिलसिला है, हाँ बारिश की भी आपने केयर करनी है। आइंदा दो तीन दिनों में बारिश का भी आ, मतलब तूफ़ानी बारिशें एक्सपेक्टेड हैं। गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज़ करें। और कहीं भी अगर आपको रोड के हवाले से कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए, कोई सड़क के हवाले से कौन सी सड़क बंद है, कुछ तामीराती काम की वजह से या किसी और मामलात की वजह से, तो आप हमें रास्ता F M eighty eight point six पे हमें ट्यून करें, आप हमें हमसे पूछ सकते हैं। और इसी के साथ साथ आपको बताया भी जा रहा है, मुसलसल आपको बताया जा रहा है, आपको अपडेट किया जा रहा है रास्ता F M eighty eight point six पे कौन से रूट्स बंद हैं, कौन से रास्ते खुले हैं। तो जब भी घर से बाहर निकले, अपनी गाड़ी में बैठें, अपनी रूटीन का हिस्सा बना लें, रास्ता F M eighty eight point six को ट्यून करें ताकि आपको साथ साथ पता चलता रहे कौन सी सड़क बंद है, कौन सा रास्ता आपके लिए ऑल्टरनेट पे ओपन है। इसके बाद आगे चलेंगे, बात करेंगे कुछ कुछ उन लोगों के लिए अच्छी खबर है मेरे पास जो अक्सर ये गिला भी करते हैं या उनको अक्सर ये इस चीज़ का की परेशानी रहती है कि हमें फ़लाँ टैलेंट है लेकिन कोई प्लेटफॉर्म नहीं हमें दिया जाता। और टैलेंट हंट 2024 का सिलसिला जारी है। इस हवाले से पहला पंजाब का मौसीकी मुकाबला होने जा रहा है 22 अप्रैल फैसलाबाद में। इसका शेड्यूल भी जारी कर दिया गया है। तो जो अच्छे मौसीकार हजरात हैं और जिनको किसी प्लेटफॉर्म का इंतज़ार है, तो पंजाब की तरफ से जी एक बड़ा अच्छा प्लेटफॉर्म है और आप इसमें जाएं, इसमें अप्लाई करें। और अच्छा, पहले डिवीज़न लेवल पे मुकाबले होंगे और जो वहाँ से फिर क्वालिफाई करेंगे वो लोग, उनको सूबाई लेवल पे भी उनका मुकाबला किया जाएगा। तो आप इससे पहले भी जी दो मुकाबले इससे पहले हो चुके हैं, पंजाब लेवल पे एक थिएटर का हो चुका है और एक मुसव्वरी मुकाबला हो चुका हुआ है। दोनों मुकाबले बहुत अच्छे तरीके से अपने मंतकी अंजाम को पहुँचे और उसके बाद फिर ये फैसला किया गया कि अब टैलेंट हंट में अगला तीसरा जो मुकाबला है वो मौसीकी का किया जाए। तो जो मौसीकार हजरात, टैलेंटेड हजरात को इंतज़ार था प्लेटफॉर्म का, तो 22 फरवरी से फैसलाबाद में ये स्टार्ट हो रहा है। जाइए और अपने टैलेंट का मुजाहरा कीजिए, अपने घर वालों को इंस्पायर कीजिए कि आप किसी से कम नहीं, और मुझे पता है किसी से कम नहीं है, तो दिखाएं जी कि आप किसी से कम नहीं हैं और आपके लिए प्लेटफॉर्म मौजूद है जिसकी मैंने आपको इतला दे दी है। इस पर आप गिला नहीं करेंगे हम मुझसे। आगे चलेंगे, हम कुछ बात करेंगे क्रिकेट के हवाले से। क्रिकेट शायकीन को इंतज़ार होता है हमेशा मैचेस के हवाले से। तो Pakistan West Indies women one day series का आज से आगाज़ हो गया हुआ है। तीन मैचेस हैं और इन तीनों तीनों मैचेस को आप एंजॉय करें। इस मौका पर जो हमारी कप्तान हैं निदा डार साहिबा, वो बड़ी बड़ी पुरअज़्म हैं कि हम इन मैचेस को जीतेंगे और वो उनका ये कहना है कि जी हमारी टीम इस वक्त बहुत अच्छी पोजीशन में है और उनकी क़यादत में आईसीसी women women जो हमारी विमेंस चैम्पियनशिप है उस उसने 16 पॉइंट्स लेते हुए पाँचवें नंबर पे है और वेस्ट इंडीज़ की टीम जिनसे मुकाबला जारी है वो आठ पॉइंट्स के साथ चैम्पियनशिप में नवे नंबर पे है। तो अगर हम ये नंबर्स को देखें, पॉइंट्स को देखें, तो इस इस हवाले से तो Pakistan की पोजीशन काफ़ी बेहतर है और हम अपनी ख़वातीन की टीम को भी गुड लक बोलते हैं। और जिन जिन को इंतज़ार होता है मैचेस का, अब तो शेड्यूल जारी हो चुका हुआ है। आज पहला मैच है, आप इसको एंजॉय करें। पहले तीन मैचेस की वनडे सीरीज़ है, उसके बाद फिर आगे टी ट्वेंटी मैचेस भी कराची को एक कप्तानी इसको जो है वो देखेंगे, कराची में मैचेस होंगे, आप वहाँ जाके एंजॉय भी करेंगे। और इसके अलावा आप देख सकते हैं, टीवी भी देख सकते हैं। तो जो नहीं जा सकते मैच देखने, टीवी पे एंजॉय करें, मैच देखें, चौके छक्कों की बारिश होगी जी, एंजॉय करेंगे। और इंशाल्लाह हमें हमें उम्मीद है कि हमारी टीम ही जीतेगी। और आखिर में जैसे हम जिक्र करते हैं इसराइल के हवाले से, उसकी बरबरीत के हवाले से, तो कल गुज़िश्ता चौबीस घंटे में मज़ीद उनहत्तर फ़लस्तीनी शहीद हो गए हैं। आप अंदाज़ा लगाएं कि जो बच्चे, जो कैंप्स हैं यहाँ पे, जहाँ पे पनाह ली हुई है उन लोगों ने, और वहाँ पे मासूम बच्चे जो खेल रहे होते हैं उन पे हमला हो रहे हैं। मतलब जो पनाह गाहों, पनाह के लिए कैंप्स बनाए गए हैं वो भी महफूज नहीं है, हॉस्पिटल्स महफूज नहीं हैं। इस मौका पर मिस्र मिस्र के भी जो है वज़ीर ख़ारजा है, उन्होंने भी एक अमेरिकी अमेरिका की जो टीवी है उसको बयान देते हुए ये बताया कि जी जंगबंदी के हवाले से डिस्कशन हो रही है हमारी और इस पे मुज़ाकरात चल रहे हैं, क्योंकि उसको कुछ सुनने में आ रहा था कि मुज़ाकरात मुअत्तल हो चुके हैं, लेकिन ऐसी कोई ख़बर नहीं है। मिस्र के वज़ीर ख़ारजा ने इस चीज़ को डिक्लेयर किया और बताया कि जी मुज़ाकरात चल रहे हैं और हमारी कोशिश पूरी है कि इस इस मामले को किसी तरफ लगाया जाए और हमारी दुआ भी है, रिक्वेस्ट भी है कि प्लीज़ इस मामले को जल्द अज़ जल्द किसी किसी एक पॉइंट पे ले ले जाया जाए और इस जंग के जो है सिलसिले को ख़त्म किया जाए, ताकि और जो लोग जो रह गए हैं, बहुत थोड़े से लोग जो रह गए हैं, खुदारा उनको बचा लीजिए, उन बच्चों को, उन मासूम औरतों को, क्योंकि ज़्यादा जो तादाद है शहीद होने वालों में वो बच्चों की और ख़वातीन की है। मोर देन थर्टीन थाउजेंड बच्चे जो है वो इस जंग में, जिसको छः माह हो चुके हुए हैं, शहीद हो चुके हैं। तो बच्चे तो मासूम होते हैं, उनको तो किसी भी जगह के कोई भी बच्चा हो मासूम होता है, दिल दह जाता है उन वीडियोस को देख के। तो रिक्वेस्ट है हमारी आप सब लोगों से, देखने वालों से, कि खुदा के लिए इस मामले में के लिए कुछ करें ताकि इस मसले का कोई हल निकल सके। ये था जी हमारा पहला सेगमेंट। अब लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, आपने रहना है हमारे साथ। Welcome back नाज़रीन, आप देख रहे हैं जी गुड मॉर्निंग SafeCity. नाज़रीन, बेटियां माँ बाप का मान होती हैं, लेकिन हमारी सोसाइटी कुछ ऐसे स्टीरियोटाइप हैं, कहा यह जाता है कि जो काम बेटे कर सकते हैं वो बेटियां नहीं कर सकती। आज हमारे साथ ऐसी एक बाहिम्मत खातून मौजूद है जिन्होंने इस स्टीरियोटाइप को ब्रेक किया कि ऐसा बिल्कुल नहीं है, जो काम हमारे बेटे कर सकते हैं वो हमारी बेटियां क्यों नहीं कर सकती, हमारी बहनें क्यों नहीं कर सकती हैं। बात करेंगे जी, आज हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं Khadija Rehan, international hockey hockey player भी हैं। इसी के साथ साथ अपने वालिद का फैमिली जो बिज़नेस है उसको भी चला रही हैं। किस तरह से वो उस फैमिली बिज़नेस को चला रही है और क्या काम है जो वो ख़ुद कर रही हैं, वो हमारी फ़ीमेल एंटरप्रेन्योर हैं, उनको प्रोग्राम में वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम खदीजा, कैसी हैं आप?
वालेकुम सलाम। जी अल्लाह का शुक्र।
खदीजा, सबसे पहले मुझे बताएं कि मैंने अभी अभी वो ब्रेक नहीं किया कि आप काम करती क्या हैं, क्या आपके फादर का बिज़नेस है। सबसे पहले नाज़रीन को ये बताएं कि आप क्या क्या बिज़नेस है जिसको आप चला रही हैं।
मेरा बेसिकली मोबाइल्स का बिज़नेस है, होलसेल, सेल परचेज़ और आईफोन से रिलेटेड सारा ओवरऑल बिज़नेस है, जिसके अंदर सारे सॉफ्टवेयर्स भी हैं और हर चीज़ मौजूद है।
ठीक है, सही, ठीक है। तो आप मतलब खुद शॉप पे बैठते हो वालिद के साथ या फिर अकेले भी इस शॉप को चला लेते हो अगर वालिद का कोई पे डिपेंड करना नहीं पड़ता, इस हवाले से भी मुझे बताओ।
बेसिकली जब मैंने स्टार्ट लिया था तब मुझे अपने फ़ादर के साथ ही वहाँ पे बैठना पड़ा था, क्योंकि आसपास सोसाइटी इस तरह की है हमारी कि वो इस चीज़ को पहले एक्सेप्ट नहीं करती कि इतने लड़कों में एक लड़की आकर जो है ना वो बैठ जाए।
बैठ गई है।
लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे टाइम पीरियड गुजरना शुरू हुआ तो फिर वो ओवरऑल सेटअप मेरे अंडर आ गया, फिर मैं ही अकेली उस चीज़ को हैंडल वहाँ पे करना मैंने शुरू कर दिया।
अच्छा, मतलब माशाअल्लाह आप अकेले ही आप उस शॉप पे चलाते हो। वैसे मार्केट में आसपास कहीं कोई ख़वातीन कम बेशी नज़र आती हैं। ये जो हमारा एक कॉन्सेप्ट है सोसाइटी का कि जब मोबाइल शॉप है तो ठीक है वालिद को भेज दो, भाई को भेज दो, अमूमन हम ख़वातीन नहीं जाती हैं मोबाइल शॉप्स पे।
ऐसे ही
तो बाकी आसपास भी किसी और शॉप पे कोई खातून है जो इस तरह से शॉप को रन कर रही है या पूरी मार्केट में आप अकेली खातून हैं वहाँ पे?
नहीं, बेसिकली इस पूरे फील्ड के अंदर मैं फ़र्स्ट ऐसी फ़ीमेल थी जिसने जो है ना इस फील्ड के अंदर स्टेप रखा था।
ठीक है,
मेरे फादर ने मुझे कहा कि बेटियां हर काम कर सकती हैं, जब आपने एजुकेशन ली है तो ठीक है आप अपना बिज़नेस रन करो।
बिल्कुल
तो उन्होंने मुझे मोबाइल पहले तो मुझे तो उन्होंने सिखाया, फिर उन्होंने मेरे लिए एक शॉप बना के दी मुझे कि अब आप जो है ना वो मार्केट में जाओ, बैठो, लोगों से डील करो ताकि आपको पता चले कि दुनिया क्या है।
ठीक है। अच्छा, ज़बरदस्त। ठीक है।
तो उसके बाद जो है ना मैंने उस फील्ड के अंदर, उस मार्केट में अपना स्टेप रखा था। लेकिन ये है कि आज जितने भी यहाँ पे सब हैं ही लड़के, मतलब इस फील्ड में आप समझ लें नाइन्टी एट परसेंट लड़कियाँ तो कोई टू परसेंट फ़ीमेल होंगी।
हम्म, सही।
तो इसको सबसे पहले डील करना सबसे टफ था, क्योंकि यहाँ पे हर हमारे जो माशरा है ना, यहाँ पे हर लड़के को ये होता है कि कोई लड़की आई है चलो हम जो है ना इससे अंडरस्टैंडिंग क्रिएट करें, लेकिन ऐसा नहीं है।
हम्म हम्म।
जो मजबूत रह जाती हैं वो कामयाब हो जाती हैं।
अच्छा खदीजा, सबसे पहला हर्डल क्या फेस करना पड़ा, सबसे पहली मुश्किल क्या लगी जब आके बैठी, जब मैं आपको एहसास हुआ कि शायद मैं गलत जगह पे आ गई हूँ, मुझे वापस चले जाना चाहिए, वो क्या स्टेप था, वो क्या प्रॉब्लम थी, हर्डल थी जो आपने पहली फेस की?
एक्चुअली लोगों का रिएक्शन वही सबसे मेन चीज़ होती है, वही मेन हर्डल जो है ना वो क्रिएट करते हैं आपको किसी भी फील्ड में हो आप।
सही।
लेकिन यहाँ पे जो आसपास बैठे हुए लोग होते हैं उनकी नज़रें, उनके रिएक्शंस, यही सबसे बड़ी चीज़ होती है। लेकिन मुश्किल आई, मैंने थोड़ा सा इस चीज़ पे किया भी कि मुझे स्टेप बैक होना चाहिए, लेकिन मेरे जो है ना वो पेरेंट्स ने मुझे कहा, मेरे भाई ने कहा कोई बात नहीं, या अगर तुम इसको आज फेस नहीं करोगी तो कल कैसे किसी भी फील्ड के लिए तुम स्टैंड हो सकती हो।
सही।
तो वो मेरे साथ खड़े होके उस चीज़ को डील करते थे बाकायदगी से कि नहीं भाई आप मुकाबला करो, बोलो और वो मुझे जो है ना वो इस वजह से यहाँ तक मैंने अब तक माशाअल्लाह अपने आप को पहुँचा दी उनकी वजह से।
अच्छा, भाई भी हैं, बड़े भाई हैं और उन्होंने फुल सपोर्ट किया आपको फादर के साथ साथ।
जी, बड़े भाई हैं। जी, बिल्कुल फुल सपोर्ट किया उन्होंने फादर के साथ, बिल्कुल।
ये चीज़ भी नाज़रीन बड़े कम देखने में मिलती है कि हमारे यहाँ अक्सर ये होता है कि अगर ख़वातीन या जैसे बच्चियाँ हैं, भाई नहीं हैं, तो वह इस किस्म के कामों में आगे आती हैं, लेकिन माशाअल्लाह भाई भी हैं और फुल सपोर्ट कर रहे हैं। ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ है और बहुत अच्छी चीज़ है, एक मोटिवेशन है तमाम देखने वाली बच्चियों के लिए, स्पेशली भाइयों के लिए भी कि बहनों को सपोर्ट करें ताकि वो हर फील्ड में आगे जाके अपना मकाम बना सकें।
बिल्कुल, बिल्कुल ऐसे ही है। बिल्कुल ऐसा ही अ, बेस काम था तो था ही मेरे भाई का और फादर का।
हम्म।
तो फादर ने मुझे पहले सिखाया, उसके बाद मुझे मुकम्मल ट्रेन करने वाला मेरा भाई ही है।
अच्छा।
उन्होंने मुझे ट्रेन किया, मुझे डीलिंग सिखाई, मुझे रेट्स के इंफॉर्मेशंस, मॉडल्स बहुत कुछ है इसके अंदर।
हम्म।
सॉफ्टवेयर्स तक उन्होंने मुझे सिखाए कि फ़ोन में कैसे करने हैं अपडेट।
हाँ, यहाँ मैं आपसे यही पूछूंगी, मेरा अगला क्वेश्चन भी आपसे यही था कि क्या क्या काम है जो आप कर लेते हो शॉप पे, क्या क्या चीज़ें हैं जो आप कर लेते हो?
अ, हमारी ओवरऑल मोबाइल फील्ड से रिलेटेड हर चीज़ अवेलेबिलिटी है।
सही।
एक्सेसरीज़ हो गई, मोबाइल्स हो गए, सॉफ्टवेयर्स जो मेन होता है वो हर किसी का हुनर नहीं होता उसमें।
हम्म।
वो सॉफ्टवेयर्स हम कर लेते मतलब हर तरह की चीज़ की जो है ना रिलैक्सेशन है मतलब।
मतलब थोड़ी बहुत रिपेयरिंग से लेके सॉफ्टवेयर अपग्रेडेशन तक हर काम जो है वो KhadijaRehan सारे काम कर लेती हैं।
जी, बिल्कुल ऐसा ही है और इसके पीछे अ, मेरे भाइयों का ही हाथ है, उन्होंने ही मुझे जो है ना मोटिवेट बिल्कुल ऐसा ही है।
सही। सारा क्रेडिट भाइयों को दे रही हैं आप। हम्म।
देखिए ना अगर भाई ना होते या फादर ना स्टैंड लेते तो मैं भी शायद इस मुकाम पे ना पहुँचती, उनकी वजह से।
सही। अच्छा, अब मुझे ये बताओ कि टेक्नोलॉजी चेंज होती रहती है दिन ब दिन, नए से नए मॉडल, नई से नई चीज़ें, इस हवाले से फिर कोई ट्रेनिंग लेती हो या फिर खुद से ही चीज़ों को एक्सप्लोर करती हो, किस तरह से सीखती हो कि अब ये ये चीज़ मार्केट पर नहीं आई है तो मुझे भी उसके स्टैंडर्ड को मीट करना है, उसके अकॉर्डिंगली चलना है, इसको कैसे देखती हो फिर?
एक्चुअली <clears throat> हमारे यहाँ पे तो day by day technology change होती है।
बिल्कुल ऐसे ही है।
लेकिन आपको अ, कोई इस चीज़ इस चीज़ को सिखाने वाला तो कोई नहीं होता। आपको खुद एक्सप्लोर करना पड़ता है कि वो क्या टेक्नोलॉजी है और हमने इसको कैसे सीखे, आगे सेल आउट भी करना है उस प्रोडक्ट को।
हम्म।
तो वो हमें खुद अपने बाय ऑन हमें इस चीज़ को करना हाँ जी, बिल्कुल ऐसा ही।
मतलब खुद सीखना है कि प्रोडक्ट को बेचना कैसे है। हम्म।
सबसे मेन तो यही होता है कि हम डिस्प्ले तो कर देते हैं लेकिन चीज़ को सेल आउट करना सबसे मेन वो हमारी मुश्किल काम होता है।
मुश्किल काम है। सही।
वो कन्विंस करना होता है। तो असल चीज़ हमें उस चीज़ की नॉलेज होती है तो तब हम उस चीज़ को ईज़िली सेल आउट कर सकते हैं उस प्रोडक्ट को।
सही। तो फैमिली की तरफ से भी पूरी सपोर्ट रही और अभी अब अब जो पहले आप ज़्यादा हर्डल फेस कर रहे थे, जैसे आपने बताया कि सबसे पहली चीज़ जो मुझे फेस करनी पड़ी वो लोगों की नज़रें थी या वो सारी क्वेश्चंस थे कि खातून यहाँ पे क्या कर रही है।
बिल्कुल।
तो अब कितना अरसा हो गया आपको शॉप को चलाते हुए और इस वक्त क्या आप कह सकते हो कि कितना क्या नज़रिया बदला लोगों का, या अभी भी वही सारी चीज़ें आप फेस कर रहे हो?
नहीं, अब मुझे ऑलमोस्ट 7-8 इयर्स हो गए हैं इस फील्ड में।
अच्छा, ज़बरदस्त।
तो अब लोगों का काफ़ी हद तक नज़रिया बदला है। इवन मैं अपनी फ्रेंड्स, फीमेल फ्रेंड्स को भी इस फील्ड में लेकर आ कि आप आए मेरे साथ मिलकर हम जो है ना वो इस काम को लेकर चलते हैं।
अच्छा। मतलब अब ये कहा जाए कि सोसाइटी ने खदीजा को एक्सेप्ट कर लिया है, उस सब लोगों ने एक्सेप्टेंस आपने अपनी बना ली।
लोगों के है ना वो भी। बिल्कुल ऐसा ही बनानी पड़ती है, करते नहीं है लोग, आपको बनानी पड़ती है, एफर्ट करनी पड़ती है, उस पर आपको बहुत ज़्यादा मार खानी पड़ती है, फिर कहीं जाकर आपके एक पॉइंट पे जाके आप सेटिस्फाई होते हैं कि आप।
एफर्ट करनी पड़ती है। अच्छा, इन 7-8 साल की जर्नी में कभी ऐसा महसूस हुआ कि अब मुझसे नहीं होगा, मेरी बस हो गई, या फादर को कह दिया या वालिद साहब को या भाई को कह दिया कि अब मैं बैक ऑफ कर रही हूँ, अब मुझे घर पे रहना है, मज़ीद मैं फेस नहीं कर सकती इस सिचुएशन को, कभी ऐसा हुआ?
नहीं, ऐसा नहीं हुआ। एक्चुअली जब आप एक फील्ड में आगे बढ़ रहे होते हैं ना, तो फिर आप बैक ऑफ होने का चांस नहीं लेते।
कश्तियाँ पिछली जला दी थी कि मुझे यही करना है।
आ, वो यही करना है। अब आ, शायद मैं कहीं ना कहीं थोड़ा सा बैक ऑफ का चांस ले लेती।
सही।
आ, मेरे फादर जो मेन मेरा सपोर्ट है, उनको लास्ट टू इयर्स पहले हार्ट अटैक हुआ था, उनका बाईपास हुआ था, जिसकी वजह से वो मुझे बिल्कुल भी बैक ऑफ करने का कोई चांस नहीं मिला।
अच्छा। हम्म।
तो मैंने उनको कहा कि आप इसी से परेशान हो या आपकी बेटी, आप पहले वो मेरे साथ खड़े हुए, तो अब मेरा टाइम था उनके साथ खड़े होने का।
बहुत खूब, ज़बरदस्त।
तो मैंने उनका बिज़नेस कहीं पे भी बंद होने की कोशिश नहीं की, तो मैं इसको आगे होने दिया ही नहीं बिल्कुल।
होने दिया ही नहीं। बिल्कुल।
और मैं जो है ना वो इस चीज़ को अभी भी आगे अल्हम्दुलिल्लाह लेकर चल रही हूँ और आगे भी लेकर चलती रहूँगी इंशाअल्लाह।
इंशाअल्लाह। खदीजा, आप मेरी देखने वाली तमाम ख़वातीन के लिए, मुझ समेत हम सब के लिए एक रोल मॉडल हैं कि एक ऐसा काम जो कि शायद तसव्वुर नहीं किया जा सकता कि ख़वातीन ये काम भी कर सकती हैं, पब्लिक डीलिंग, शॉप्स पे, क्योंकि अगर हम यूरोपियन कंट्रीज़ में देखें तो ये तो बहुत एक नॉर्मल चीज़ है, लेकिन जैसे Pakistan जैसे कंट्री में इस तरह का स्टेप लेना और फिर उस चीज़ को आगे लेके भी चलना, ये बड़ी एक ज़बरदस्त बात है। मुझे बहुत अच्छा लगा आपसे मिल के। मेरे देखने वाली तमाम ख़वातीन को मैसेज क्या देना चाहोगी, क्या मोटिवेशन देना चाहोगी कि अपने आप पे सेल्फ बिलीव कितना ज़रूरी है, खुद पे आप यकीन कर लें तो आप हर मुश्किल को पार कर लेती हैं, स्काई इज़ द लिमिट, तो क्या कहना चाहेंगे आप?
बेसिकली देखिए, ऊंच नीच ज़िंदगी का हिस्सा है। आप जिस फील्ड में जाते हैं गलतियाँ हर इंसान से होती हैं, तो आपको गलती करने के बाद ये नहीं सोचना चाहिए कि मैं तो अब इसके बाद कुछ कर ही नहीं सकती या मैं लोगों को फेस नहीं कर सकती।
बिल्कुल।
हम सब कुछ कर सकते हैं, हम गलती, क्योंकि हर कोई हर किसी इंसान से गलती होती है।
ऐसे ही है।
तो जब तक हम खुद पे ट्रस्ट नहीं रखेंगे, खुद पे बिलीव नहीं रखेंगे, तो हम तब तक कुछ भी नहीं कर सकेंगे। तो इसके लिए सबसे मेन जो पॉइंट है ना वो यही है कि आपको खुद पे स्टैंड होना चाहिए, क्योंकि देखिए सपोर्ट फैमिली की होती है तो कोई लड़की फील्ड में आती है, जब वो आ जाती है तो उसको अपने आप पे इतना ट्रस्ट होना चाहिए कि मैं ये कर लूँगी या मैं कर सकती हूँ या मैं कर जाऊँगी।
ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे है। या एक दफ़ा अगर मैं बैक ऑफ कर लिया तो हो सकता है कि बहुत सी और ख़वातीन जो इस फील्ड में आना चाहती हूँ वो भी हिम्मत हार जाएँ कि ये नहीं चल सकी तो मैं कैसे चल सकूँगी ना, रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा हो जाती है आपके ऊपर,
जी बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। यही मैंने आपको कहा कि बैक ऑफ कर गई तो बाकी आने वाले लोगों के लिए मुश्किल है, या जो हमें इस टाइम हर्डल क्रिएट कर रहे हैं उनके लिए आसानी है कि वो किसी को भी इजीली अपने रास्ते से हटा सकते हैं।
आसानी हो जाएगी।
यही एक्चुअली होता है।
एक्चुअली इस फील्ड में कंपटीशन बहुत है, ये कंपटीशन वाली फील्ड है।
हम्म।
तो यहाँ पे जो है ना हम किसी अ, से भी इजीली जो है ना वो डील करना आसान नहीं है।
ऐसे ही है।
और इस कंपटीशन को आपको चैलेंज बन लेकर जो है ना वो चलना पड़ता है और स्पेशली एक Sports गर्ल के लिए तो ये बहुत ज़्यादा <laughs> चैलेंजिंग पॉइंट होती है कि उसको हर हाल में जीतना ही होता है हर चैलेंज।
आगे चलना है। हम्म, बिल्कुल। हम्म, ऐसे ही है।
तो बस यही है कि अपने आप पे ट्रस्ट सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है।
अपने आप पे ट्रस्ट करें और मोटिवेशन को लेकर चलते रहें तो आप हर मैदान में कामयाब हो सकती हैं।
सब बिल्कुल ऐसे ही है, कामयाब हो सकते हैं।
Thank you so much Khadija, आपकी कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया।
Thank you.
नाज़रीन, जैसा कि KhadijaRehan ने बताया, ऐसी बहुत सी हमारी ख़वातीन हैं जो कि हर फील्ड में अपना, अपनी कामयाबी के साथ, अपनी हिम्मत के साथ, अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा रही हैं और अपना काम करके दिखा रही हैं। हो सकता है आप भी उनमें से कोई एक हो। एक थोड़ी सी कोशिश की ज़रूरत है, इत-, इत-, इतनी छोटी सी हिम्मत की ज़रूरत है। हिम्मत कर लीजिए, आप कर सकती हैं। हम सब वो हर काम कर सकती हैं जिसका हम ख्वाब देखती हैं। ख्वाबों को टूटने मत दीजिए। आप सब, हम सब मिलके इस मुल्क की, और वैसे भी तो फिफ्टी परसेंट ख़वातीन, मोर देन फिफ्टी परसेंट ख़वातीन जो है, मतलब ख़वातीन है इस मुल्क में, ये जो हम-, हमारी आबादी है इसका एक बड़ा हिस्सा है हम सब ख़वातीन। अगर हम घरों में बैठ जाएंगे तो कैसे मुल्क की तरक्की में अपना किरदार अदा कर सकते हैं, ये मुल्क Pakistan तरक्की कर सकता है। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। Let's take a break. Welcome back नाजरीन, आप देख रहे हैं जी गुड मॉर्निंग SafeCity और एक दफ़ा फिर से आपको कहते हैं खुश आमदीद। और नाजरीन, जैसे आपको पता है कि हमारा आखिरी सेगमेंट होता है दिलचस्प अजीब, उसका नाम ही दिलचस्प अजीब है। उसमें हम आपके लिए बहुत ही कुछ इंटरेस्टिंग खबरें ढूंढ के लाते हैं दुनिया भर से। तो पहली खबर जो मैं आपसे शेयर करूंगी बहुत ही इंटरेस्टिंग और एक नई डिस्कवरी कहा जाए तो गलत नहीं होगा कि ज़मीन के करीब सूरज से तैंतीस गुना बड़ा ब्लैक होल दरियाफ्त हुआ है। जी, साइंसदानों ने इसको दरियाफ्त किया है। यूरोपियन स्पेस एजेंसी थी जिन्होंने इसको डिस्कवर किया और इससे पहले हमारी जो कहकशां है उसमें पहले एक ब्लैक होल डिस्कवर हुआ हुआ है। और साइंसदानों का ये कहना है कि हमारी ये पूरी जो कहकशां है इसमें बहुत से बहुत से छोटे बड़े ब्लैक होल मौजूद हैं और इस होल को जो डिस्कवर किया गया है, इस बताया ये जाता है कि ये ज़मीन से उन्नीस सौ छब्बीस नूरी साल के फासले पर वाक़ है और कायनात के ये एक जो हमारी इसरार पुरअसरार चीज़ें हैं उन्हीं में से एक पुरअसरार चीज़ है ये। और यहाँ मैं आपको बताती चलूँ कि जो ब्लैक होल है उसको अक्सर लोग ये कहते हैं और साइंसदान कहते हैं या फिर इस पर जो तहकीक करते हैं वो लोग ये कहते हैं कि ये एक कायनात से दूसरी कायनात में जाने का रास्ता है। कुछ लोग इसको मौत का घड़ा भी कहते हैं। तो ये एक ऐ-, ऐसी चीज़ है जिसकी खोज में साइंसदान लगे रहते हैं और अब एक नया एक ब्लैक होल डिस्कवर हुआ है जिसमें मज़ीद तहकीकात जारी हैं। तो आप में से वो स्टूडेंट्स या वो लोग जिनको, अ, साइंस में बड़ा, अ, इंटरेस्ट होता है और वो ढूंढते हैं ऐसी कुछ ईजादात के बारे में, कुछ डिस्कवरीज़ के बारे में, तो उनके लिए जी हमारे, हमारी तरफ से ये एक छोटी सी डिस्कवरी हम आपको बता रहे हैं। इसमें मज़ीद आप सर्च करें और देखें और मज़ीद इसकी, इसमें क्या-क्या और चीज़ें उनको मिली और इस ब्लैक होल में क्या है, क्या इसके राज हैं कुदरत के, इस हवाले से आप मज़ीद पढ़िएगा। अगली खबर जो आपको देती चलूँ वो बहुत ही इंटरेस्टिंग खबर है, मुझे पढ़ के बड़ा ही मज़ा आया। गो कि हमारे मुल्क से रिलेट तो नहीं करती, लेकिन हो सकता है कि एक आने वाले वक्तों में हमारे मुल्क में भी कुछ ऐसा हो जाए।
तो ख़बर आप सोचते होंगे क्या ऐसी खबर है जी? खबर ये है कि चाइनीज़ फर्म ने अपने मुलाजमीन के लिए सैड हॉलीडेज़ ऑफ़र कर दी। अक्सर व बेशतर हम अफसुर्दा हो जाते हैं, ज़िंदगी है, कोई ऐसा फेज़ होता है जिसमें हम डिस्टर्ब भी होते हैं, पार्ट ऑफ लाइफ खुशी गमी चलती रहती है। तो जब आप बहुत ज़्यादा सैड हो जाते हैं और किसी गम के उस पूरे टाइम पीरियड में चले जाते हैं, तो चाइनीज़ फर्म ने ये कहा कि इस टाइम पीरियड में हमारे जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको रेस्ट की ज़रूरत है। Pakistan में ऐसा नहीं हो रहा, मेरी रिक्वेस्ट है अगर कोई मेरा शो यहाँ पे गवर्नमेंट लेवल पे बंदा देख रहा है तो जी हमें भी सैड हॉलीडेज़ दी जाएँ। इसको प्रमोट नहीं करी, लेकिन क्योंकि एक फ़ेज़ है इंसान का, लाइफ का, आपको कहीं ना कहीं आप अफसुर्दा हो जाते हैं। तो चाइनीज़ फर्म ने आ, साल में आ, एक दस छुट्टियाँ दे दी इस कोटा में, सैड लीव्स के कोटा में, ताकि जब भी उनके एम्प्लॉय डिस्टर्ब हों सैड लीव लें, रेस्ट करें और उसके बाद जब वो बेहतर फील करें तो वापस आ जाएं। इसका ये हरगिज़ मतलब नहीं है कि पूरा साल आप ये कि जी मैं तो पूरा साल ही सैड रहता हूँ तो मुझे पूरे साल की छुट्टी दी जाए, लेकिन दस लीव्स हैं आपके पास, एक सेपरेट कोटा होगा और जब जेन्युइनली वाकई आप सैड फील करेंगे, हमारी कौम की तरह नहीं कि जो हर बात पे मुझे सैड सैडनेस फील हो रही है मुझे छुट्टी चाहिए, तो उन्होंने दस का कोटा रखा है और उनको पता है कि हम उनके जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके साथ लॉयल हैं। तो जब आप भी लॉयल हो जाएंगे अपने मुल्क के साथ, अपनी कंपनीज़ के साथ, तो हो सकता है आने वाले वक्तों में आपको भी सैड लीव्स ऑफर कर दी जाएँ। ये था जी हमारा आज का शो। उम्मीद करते हैं कि आपने बहुत इन्जॉय किया होगा। मैं मुझे भी ख़बरें पढ़ के बहुत मज़ा आया। और आप जो चाहते हैं कुछ किसी सेगमेंट के बारे में, किसी टॉपिक के बारे में किस पे बात की जाए, आपकी क्यूरी है या आप हमसे कोई हेल्प लेना चाहते हैं तो हमसे ज़रूर कांटेक्ट कीजिएगा। आप हमें कमेंट कर सकते हैं। हमारा Twitter का अकाउंट है P S C A safe cities और हमारा Facebook का अकाउंट है पंजाब SafeCities. आप हमें मैसेज भी कर सकते हैं, हमारी पोस्ट पे कमेंट भी कर सकते हैं, क्या देखना चाहते हैं, हमारी खामियां हैं वो भी हमें बता सकते हैं। और ये था जी शो, आपने भी इंजॉय किया, मैंने भी इंजॉय किया। कल किसी नए सेगमेंट के साथ, कुछ और अच्छी बातों के साथ, आपके लिए कुछ इंटरेस्टिंग खबरों के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगी। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह निगहबान।